Hello guys, welcome back to my channel Aman Gkains. तो आज क्या शुरू करने वाले हैं हम, अ, 2023 का जो बजट है हमारा, जो 1 फरवरी को मतलब पास हुआ था, निर्मला सीतारमण ने कहा था, उससे रिलेटेड क्या है एमसीक्यू है जो आपके आगामी परीक्षाओं में आने वाले परीक्षाओं में आने की संभावना है। तो इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर देखें और इस एमसीक्यू जितने भी एमसीक्यू हैं इसको दिमाग में बैठा लीजिए और रट जाइए। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो पहले मतलब क्वेश्चन क्या कहा कि, अ, बजट शब्द का अर्थ क्या होता है। जो हमारा बजट, बजट शब्द है उसका अर्थ क्या होता है। लाल सूटकेस, पैसे बचाना, पैसों का थैला, चमड़े का थैला। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, चमड़े का थैला। बजट का अर्थ क्या होता है, चमड़े का थैला। तो आपके लिए क्वेश्चन है, मैं बता रहा हूँ, केंद्रीय बजट 2023-24 संसद में किसके द्वारा पेश किया गया है। तो 2023 और 14 है, अ, 2023 और 24 है, तो आप समझ जाएंगे कि निर्मला सीतारमण ने कहा है। किसने कहा है? निर्मला सीतारमण द्वारा 2023-24 का बजट संसद में पेश किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, भारतीय बजट व्यवस्था का जनक किसे कहा जाता है। जनक, ठीक है, जो हमारी भारतीय बजट व्यवस्था है उसका जनक यानी पिता किसे कहा जाता है। तो किसे कहा जा-, कहा जाता है, जेम्स विल्सन को कहा जाता है। मतलब ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्या हमारा, बजट शब्द की उत्पत्ति किस भाषा शब्द से हुई है। तो जो हमारी बजट शब्द है उसकी मतलब उत्पत्ति किस भाषा शब्द से हुई, उसकी शुरुआत कब से हुई है, कब से हुई, फ्रेंच भाषा मतलब से हुई है। बजट शब्द की उत्पत्ति फ्रेंच भाषा से हुई है, इसको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्या हमारा, अ, भारत में पहला बजट 18 फरवरी 1860 को किसने पेश किया था। किसने? भारत में सबसे पहला बजट 18 फरवरी 1860 को किसने पेश किया था? अ, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है, ईस्ट इंडिया कंपनी ने, जेम्स विल्सन ने पेश किया था। किसने? East India company James Wilson ने किया था। और हमारा जो बजट है उसके पिता किसे कहते हैं, उसको पि-, मतलब जो बजट है उसका पिता जेम्स विल्सन है। क्या? उसके पिता जेम्स विल्सन है। जस्ट अभी हमने आपको उप-, ऊपर बताया है। हाँ, भारतीय बजट व्यवस्था का जनक अभी हमने बताया है आपको, वही मतलब जेम्स विल्सन है। नेक्स्ट क्या हमारा, अब संविधान के किस अनुच्छेद में बजट शब्द का प्रयोग हुआ है। संविधान के किस शब्द में बजट शब्द का प्रयोग हुआ है? तो अनुच्छेद 12, अनुच्छेद 143, अनुच्छेद 123, तो ये, आ, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा नन, मतलब इनमें से किसी अनुच्छेद में प्रयोग नहीं हुआ है। अभी हम आपके आगे बात करेंगे।
नेक्स्ट क्या है, संविधान में बजट शब्द की जगह क्या प्रयोग हुआ है? जो हमारा संविधान है उसमें बजट, बजट शब्द की जगह क्या प्रयोग हुआ है? क्या प्रयोग हुआ है? एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, यानी ऑप्शन नंबर बी क्या है, वार्षिक वित्तीय विवरण, यानी ऑप्शन नंबर ए क्या है, ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर बी दोनों सही है। इसके लिए तब हम ऑप्शन नंबर सी का प्रयोग करेंगे, यानी ऑप्शन नंबर सी उपयुक्त में से दोनों। नेक्स्ट क्या हमारा, वार्षिक वित्तीय विवरण का जिक्र संविधान के किस अनुच्छेद में है? क्या वार्षिक वित्तीय विवरण का जिक्र संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद वन क्या दिया है, अनुच्छेद 112 में है। क्या अनुच्छेद 112 में वार्षिक वित्तीय विवरण का जिक्र संविधान के हमारे मतलब वार्षिक वित्तीय विवरण का जिक्र संविधान के 112 अनुच्छेद में है, इसको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्या है हमारा क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आपके आगामी परीक्षाओं आने वाले मतलब कंपटीशन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो भारत का केंद्रीय बजट और रेलवे बजट किस वर्ष विलय किया गया? जो हमारा भारत का केंद्रीय बजट है और रेलवे बजट है उसको मतलब कब विलय, मतलब दोनों को एक में कब जोड़ा गया था? पहले ये जो हमारा भारतीय केंद्रीय बजट है ये अलग था और रेलवे बजट क्या है अलग-अलग इसके बजट आते थे। तो जो तब हमारा जो 2017 में, 2017 में जो भारत का केंद्रीय बजट है और रेलवे बजट है इसे विलय कर दिया, मतलब दोनों को जोड़ दिया गया है। अब दोनों के लिए एक बजट आते हैं 2017, इसको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्या हमारा, कौन सा मंत्रालय बजट तैयार करता है? निम्नलिखित में से कौन सा बजट मंत्रालय तैयार, मतलब निम्नलिखित में से कौन सा मंत्रालय बजट तैयार करता है? कौन सा? वित्त मंत्रालय, जो हमारा वित्त मंत्रालय है वो हमारा बजट तैयार करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वतंत्र क्या है? स्वतंत्र भारत का पहला बजट किसने पेश किया था? क्या स्वतंत्र भारत का पहला बजट किसने पेश किया था? तो आर के रामामुखम चेट्टी ने भारत का, मतलब स्वतंत्र भारत का पहला बजट पेश किया था। किसने? आर के रामामुखम चेट्टी ने भारत, स्वतंत्र भारत का पहला बजट पास किया था। कब किया था? 26 नवंबर 1947 को पास किया था। किसने? 26 नवंबर 1947 को आर के रामामुखम चेट्टी ने भारत, स्वतंत्र भारत का पहला बजट पास किया था। इसको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा बजट भारत का पहला पेपरलेस बजट प्रस्तुत है? निम्नलिखित में से कौन सा बजट, क्या है, कौन सा बजट भारत का पहला पेपरलेस बजट, क्या है, पेपरलेस बजट प्रस्तुति है, मतलब बताया गया है। तो इसका ऑप्शन नंबर कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर सी, बजट 21 और 22, ये पेपरलेस मतलब भारत का पहला पेपरलेस बजट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसद में कितनी बार पेपरलेस बजट को पेश किया गया है? कितनी बार? तीन बार। जो हमारा पेपरलेस क्या है, पेपरलेस बजट है, उसे संसद में तीन बार प्रयुक्त मतलब पेश किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, हमारे देश की पहली पूर्णकालिक महिला वित्त मंत्री कौन बनी? क्या है? हमारे देश की पहली पूर्णकालिक महिला वित्त मंत्री कौन बनी? निर्मला सीतारमण बनी। क्या? निर्मला सीतारमण बनी। इसको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन में हमारे क्या पूछ रहा है कि हमारे देश की पहली महिला वित्त मंत्री कौन है? हमारे देश की पहली महिला वित्त मंत्री कौन है? इसको ध्यान में रखिएगा। और इस मतलब इसका, हाँ हमारे देश की पहली महिला वित्त मंत्री कौन है? इंदिरा गांधी है। कौन है? इंदिरा गांधी। नेक्स्ट क्वेश्चन, बजट में क्या होता है? जो हमारा बजट है उसमें क्या होता है, मतलब क्यों होता है, बजट शब्द का उपयोग क्यों होता है? तो जो बजट है उसमें सरकार की आमदनी, पहला ऑप्शन क्या है, सरकार की आमदनी और प्रस्तावित योजनाओं पर होने वाले खर्च का विवरण रहता है, सरकार की कमाई और खर्च का ब्यौरा रहता है, और मंत्रालयों और मंत्रालयों को उनके खर्च के लिए धनराशि का आवंटन होता है। तो ऑप्शन नंबर उपयुक्त में से सभी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लगातार क्या दिया गया है, लगातार पांचवी बार बजट पेश करने वाली भारत की प्रथम महिला, भारत की प्रथम महिला वित्त मंत्री कौन है? लगातार कितनी? लगातार पांचवी बार बजट पेश करने वाली भारत की पहली, क्या है, भारत की पहली वित्त मंत्री कौन है? निर्मला सीतारमण है। क्या है? निर्मला सीतारमण। यदि आपसे कुछ पूछता है कि पांचवी बार बजट पेश करने वाली भारत की प्रथम महिला कौन है, तो आप इसका राइट आंसर क्या बताएंगे? निर्मला सीतारमण। इसको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा बजट का प्रकार नहीं है? इनमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा बजट का प्रकार नहीं है, तो कौन है? इसका राइट आंसर आप क्या बताएंगे? आरक्षित। क्या है? आरक्षित यानी आरक्षण, ये हमारे बजट का प्रकार नहीं है। बाकी तीन तरह के बजट होते हैं, संतुलित बजट, अधिवेश बजट और घाटे का बजट, ये तीनों बजट होते हैं, लेकिन आरक्षित ये हमारा बजट नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में शून्य बजट का प्रयोग पहली बार किस वर्ष में किया गया? ठीक है, भारत में शून्य बजट का प्रयोग पहली बार किस वर्ष से किया गया? उन्नीस सौ सत्तासी से किया गया, वन कितना नाइनटीन एट्टी सेवन से मतलब किया गया भारत में शून्य बजट का प्रयोग, इसको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ कि किसने भारत में सबसे लंबा बजट भाषण दिया? मतलब किसने भारत में, मतलब भारत की वह प्रथम महिला जिसने भारत में, मतलब भारत की वह प्रथम महिला जिसने सबसे लंबा बजट भाषण दिया कौन है? निर्मला सीतारमण। आपसे कई तरह के क्वेश्चन पूछ सकते हैं। भारत में आ, किसने भारत में सबसे लंबा बजट भाषण दिया, तो आपके बताएंगे निर्मला सीतारमण। तो आपके मतलब ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को कई टाइप से आपसे पूछ सकता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? निर्मला सीतारमण ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के कितने प्रधानमंत्री ने प्रधानमंत्री रहते हुए बजट को पेश किया है? मतलब हमारे भारत में कुछ ऐसे भी आजमाए मतलब चीज़ें हैं अचंभव करने वाली कि वो प्रधानमंत्री भी हैं और उन्होंने बजट भी पेश किया, जबकि बजट हमारी वित्त मंत्री पेश मतलब वित्त मंत्री या मतलब वित्त मंत्री पेश करता है। क्या वित्त मंत्री पेश करता है बजट को? तो वो प्रधानमंत्री पेश करते हैं। तो यहाँ पर कहा गया कि भारत में कितने प्रधानमंत्री ने प्रधानमंत्री रहते हुए बजट को पेश किया? कितने? तीन प्रधानमंत्री। कितने? तीन। कौन कौन से हो गए? जवाहरलाल नेहरू ने प्रधानमंत्री होते हुए भी प्रधानमंत्री मतलब प्रधानमंत्री ने प्रधानमंत्री होते हुए बजट को पेश किया है, और राजीव गांधी ने प्रधानमंत्री होते हुए भी मतलब बजट को पेश किया, इंदिरा गांधी भी। तो ये तीनों थे, ये तीनों गांधी जी के तीनों बंदर थे, सॉरी ये गांधी जी के तीन बंदर हैं जिन्होंने प्रधानमंत्री रहते हुए भी प्रधानमंत्री रहते हुए भी बजट को पेश किया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हमारा? गणतंत्र, सॉरी हम हम अभी आपको बताएं कि स्वतंत्र भारत का पहला बजट किसने पेश किया है, तो आप मतलब उसका राइट आंसर क्या होगा आपको बताना है। अभी हम, हमने जस्ट बताया है स्वतंत्र भारत का, अभी हमने बताया है स्वतंत्र भारत का पहला बजट किसने पेश किया था, कब किया था, आपको हमने अभी जस्ट बताया है। उसका राइट आंसर कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताएंगे। तो अब क्या है, गणतंत्र भारत का पहला बजट किसने पेश किया? गणतंत्र यानी रिपब्लिक डे, यानी 26 जनवरी, ठीक है, रिपब्लिक डे गणतंत्र भारत का पहला बजट किसने पेश किया था? जॉन मथाई ने किया था 28 फरवरी 1950 को। किसने? जॉन मथाई ने 28 फरवरी 1950 को गणतंत्र भारत का पहला बजट पेश किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ, सबसे अधिक बार बजट किस नेता ने पेश किया? हमारे भारत में सबसे अधिक बार बजट किस नेता ने पेश किया? मोरारजी देसाई ने किया। कितनी? मोरारजी देसाई ने 10 बार, मतलब 10 बार बजट को पेश किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2017 के पहले बजट किस तिथि को पेश किया जाता था? तो इसके पहले मतलब 2017 के पहले बजट को किस तिथि में पेश किया जाता था बजट को? तो फरवरी के अंत में, यानी फरवरी के लास्ट महीने, मतलब फरवरी के लास्ट महीने में कितने, मतलब फरवरी का महीना कितने दिन का होता है, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर बताएं। ये आपके क्वेश्चन है आपके लिए। तो फरवरी के अंत में 2017 से पहले भा-, मतलब भारत का बजट पेश किया जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2017 के बाद किस तिथि को बजट पेश किया जाने लगा? तो जो हमारा 2017 है, 2017 के पहले फरवरी के लास्ट में बजट पेश मतलब बजट पेश किया जाता था। अब क्या हो रहा है कि 2017 के बाद एक फरवरी को बजट पेश किया जाने लगा। क्या एक फरवरी को? तो अभी जस्ट हाल ही में निर्मला सीतारमण ने हमारे देश का मतलब भारत का बजट बनाया है, बजट पेश किया है। उससे रिलेटेड आपके वीडियो उपलब्ध हो गए हैं, मतलब छोटे-छोटे टॉपिक हैं बजट से रिलेटेड, जिन्हों मतलब जो निर्मला सीतारमण ने बताया है उसको पढ़ लीजिए, आपको वीडियो में आसानी से समझ में आएगा। नहीं समझ में आएगा तो आप उस उसको वीडियो को पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हाँ, आरंभिक बजट को क्या कहा गया है? क्या आरंभिक बजट को क्या कहा जाता है? इसका राइट आंसर क्या होगा? आरंभी क्या दिया है? अरसंभी बजट को क्या कहा गया है? मिनी बजट भी कहते हैं, मिनी बजट भी कहते हैं, और क्या वोट ऑन अकाउंट भी कहते हैं। क्या मिनी बजट और वोट ऑन अकाउंट कहते हैं, इसको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वर्ष में gender link budget statement Bharat के केंद्रीय बजट में दिखाई दिया था? किस वर्ष में? तो इसका राइट आंसर क्या है? 2005 से 2006 तक gender link budget statement Bharat के केंद्रीय बजट में दिखाई दिया था। इसका राइट आंसर यही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? अब नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं आपसे। आई होप ये बजट से रिलेटेड 2023 के बजट से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन थे जो आपके आगामी परीक्षाओं में आने वाले हैं, तो इसे मतलब पढ़ लीजिए और वीडियो को देख लीजिए। यदि इस वीडियो का पीडीएफ चाहते हैं आपको टेलीग्राम चैनल से जुड़ना पड़ेगा, आपको वहाँ पर पीडीएफ मिल जाएगा, बिल्कुल फ्री पीडीएफ। तो इसका मतलब जो इसका थ्योरेटिकल वीडियो भी आपके डैशबोर्ड पर यानी आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और टेलीग्राम में भी आपको मिल जाएगा, तो उसे भी देख लीजिएगा। दोनों वीडियो को ज़रूर से ज़रूर देखें। चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं आपसे।